Guys welcome to vision online study I am Yuvraj Malik. दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं KVS PRT के सिलेबस के भाग दो, यानी पार्ट टू के बारे में, जिसमें टोटल तीन सब्जेक्ट आते हैं। पार्ट वन की बात हम पहले कर चुके हैं, जिसके अंदर जर्नल हिंदी और जर्नल इंग्लिश था। आज हम बात करने वाले हैं पार्ट टू के तीन टॉपिक जो जिसमें आएंगे current affairs, reasoning and computer literacy. Literacy की स्पेलिंग होती है L I T E R A C Y. Literacy मतलब होता है कि हमें कंप्यूटर की बेसिक कितनी नॉलेज है ताकि हम कंप्यूटर का यूज़ कर सकें और उससे जुड़ी टेक्नोलॉजी का, ठीक है। इसीलिए इस टॉपिक में आईसीटी की जो भूमिका है वो बहुत बढ़ जाती है। दो या तीन सवाल इस टॉपिक से ज़रूर आएंगे, ठीक है। आगे चलते हैं और इन सिलेबस को थोड़ा डीप देख लेते हैं कि उनमें क्या-क्या हमें करना चाहिए ताकि हम करंट अफेयर के दस में से दस नंबर ईजिली ला पाएँ। तो करंट अफेयर में ये मानो दस में से लगभग पाँच से छः नंबर मान मामले वाला ये टॉपिक देख सकते हैं, जिसमें राष्ट्रीय और स्टेट और अंतर्राष्ट्रीय तीनों टाइप के मामले आ सकते हैं। और उसके अलावा भारतीय इतिहास, इंडियन हिस्ट्री में आप 1857 के बाद की हिस्ट्री पढ़ सकते हैं, ज़्यादा डीप जाने की ज़रूरत नहीं है। महत्वपूर्ण दिन पूरे साल के, न्यू किताबें और उनके लेखक, इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट किताबें हैं वो भी पढ़नी है। पंचवर्षीय योजनाएं और नवीन योजनाएं जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने लागू की हैं पिछले तीन या चार साल की आपको देखनी होंगी। और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन ये हमने 1857 वाला बोल दिया है। और उसके अलावा खेल, खेल की जो न्यूज़ है, चाहे ओलंपिक हो, क्रिकेट हो, हॉकी हो, फुटबॉल हो, फीफा भी चल रहा है, तो इन सब से रिलेटेड क्वेश्चन जरूर पूछे जाएंगे। बजट और इसके अलावा भारतीय संविधान, अर्थव्यवस्था एवं सामान्य नागरिक शास्त्र, तो ये सभी टॉपिक आपको करंट अफेयर में करने होंगे दस नंबर के लिए, ठीक है। और ध्यान देंगे इसमें वर्तमान मामले वाला जो ये टॉपिक है, यानी टोटल जो प्योर करंट अफेयर है वो फाइव टू सिक्स नंबर का आएगा और बाकी सब एक एक नंबर का और आ सकते हैं, ठीक है। और ये वर्तमान मामलों में ही नवीन योजनाएं जुड़ी हैं और बजट भी इसी में जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो दोस्तों समझ गए होंगे आप करंट अफेयर में आपको क्या-क्या करना है। नेक्स्ट टॉपिक में है रीजनिंग। रीजनिंग में पाँच नंबर की रीजनिंग आनी है टोटल, जिसमें आपको कोडिंग डिकोडिंग करनी है अच्छे से, डाइस करना है, कैलेंडर करना है, डायरेक्शंस करनी है, रिलेशंस करनी है, ब्लड रिलेशन और संख्या श्रृंखला। श्रृंखला मतलब जैसे फाइव सिक्स सेवन के बाद अगला कौन आएगा, इतना इजी तो नहीं, बट इस टाइप से कि नेक्स्ट कौन होगा, या बीच में ही पूछ लेते हैं कि कौन होगा, ठीक है, इस टाइप का क्वेश्चन आ सकता है। नेक्स्ट हम चलते हैं कंप्यूटर लिटरेसी में बेसिक कंप्यूटर का, ठीक है, इनपुट आउटपुट डिवाइसेस हो गए और जो पार्ट्स ऑफ कंप्यूटर होते हैं ये सब, कंप्यूटर की history, total internet, W W W, I C T, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और इसके अलावा Word, paint, Excel, power point, इनमें से भी एक दो क्वेश्चन पूछ सकते हैं। अगर मैं जनरली बात करूं तो एक क्वेश्चन बेसिक कंपलसरी, एक कंप्यूटर हिस्ट्री का, एक इंटरनेट का और दो आईसीटी के, दो तीन चार पाँच, तो पांचों क्वेश्चन पूरे हो चुके हैं। ठीक है, तो इन पांच टॉपिक से पांच क्वेश्चन आ जाएंगे और ज़रूर से इसकी तैयारी कीजिए। आईसीटी का जो टॉपिक है वो आपको बीएड से, बीएड की बुक से मिल जाएगा और इंटरनेट, हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर और बेसिक, ये किसी भी बेसिक कंप्यूटर की किताब में आपको ईजिली मिल जाएगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और हम बात करें रीजनिंग की, कोई भी रीजनिंग की एक बुक ले लीजिए, आपको ये पांच जो टॉपिक उनमें आपको मिल जाएंगे, एक एक नंबर सबका पक्का हो जाएगा। तो टेन आउट ऑफ टेन लाने से आपको कोई नहीं रोक सकता अगर आपकी थोड़ी सी भी स्टडी अच्छी हुई तो। इसके अलावा अगर हम करंट अफेयर की बात कर लेते हैं दोबारा से, तो करंट अफेयर के जो टॉपिक हैं, वर्तमान मामले, पुरस्कार व सम्मान, नवीन योजनाएं, महत्वपूर्ण दिन और 1857 से अब तक, खेल और इसके अलावा संविधान व नागरिक शास्त्र। ठीक है, ये टॉपिक अगर आपने कर लिए तो इसके बाहर कोई दिक्कत नहीं है। दो चार क्वेश्चन आते भी हैं तो अगर आपके दस में से सात या आठ नंबर आ रहे हैं तो दैट्स इनफ, ज़्यादा की टेंशन मत लीजिए, क्योंकि जर्नल हिंदी और जर्नल इंग्लिश जो है वो साठ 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 नंबर की आने वाली है, तीस और तीस की, दो दस नंबर की वो पार्ट वन में आएगी और उसके अलावा ट्वेंटी नंबर का जो सब्जेक्ट स्पेसिफिक होगा उसमें आने वाली है। तो जो थर्टी नंबर्स की हिंदी और थर्टी नंबर की इंग्लिश आने वाली है, उसकी प्रिपरेशन ज़्यादा करें। और इसके अलावा जो पैडागोजी है, एजुकेशन एंड पैडागोजी, वो सिक्सटी नंबर की आ रही है, उसकी जो तैयारी है वो अच्छे से कीजिए, वहाँ पर आपको मैक्सिमम नंबर लाने हैं। ठीक है, सो तैयारी लगे रहिए, बहुत अच्छी पोस्ट इस बार आई है, अच्छी जॉब आपको मिल सकती है KVS की। कुछ भी आपको जानकारी मुझसे चाहिए हो आप मुझे डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं और हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं। Thank you so much, आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट में हम पार्ट थर्ड की बात करने वाले हैं, जिसमें पैडागोजी के साठ नंबर की बात करेंगे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। डीपली उसके बारे में चर्चा करेंगे और बहुत आपके काम आने वाली है। Thank you so much, आज के लिए इतना ही। Bye bye, take care.